नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे जिसे हम प्राय अपने रोज़मर्रा के जीवन में अपनाते हैं, बाल काटना और नाखून काटना। जी हाँ, बाल काटने और नाखून काटने से भी हमारी धन दौलत की समस्या दूर हो सकती है। हर इंसान के जीवन में धन दौलत की ज़रूरत होती है। अगर आज के समय की बात की जाए तो आज के समय में ऐसा कोई भी काम नहीं जो बिना पैसे के किया जा सके। ऐसे में धन की क्या महत्व है यह बताने की ज़रूरत नहीं। व्यक्ति धनवान होगा या नहीं यह उसके ग्रह नक्षत्रों के ऊपर निर्भर करता है। साथ ही कई नए कारण भी होंगे। व्यक्ति किस दिन कौन सा काम करता है उसके अनुसार भी ये ग्रह प्रभावित होते हैं। ग्रह नक्षत्रों का व्यक्ति के जीवन में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। अक्सर लोगों के बाल और नाखून बढ़ते हैं तो उन्हें वह कटवाते हैं। भारत में लोक मान्यता के अनुसार मंगलवार, बृहस्पतिवार और शनिवार के दिन लोग बाल और नाखून नहीं काटते। ज्योतिष की बात की जाए तो उनके अनुसार यह आदत सही होती है। कुछ ही लोग यह जानते हैं कि रविवार और सोमवार के दिन भी ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बाल और नाखून काटने को मना करता है। आज हम आपको बताएंगे कि किस दिन बाल और नाखून काटने से आपके जीवन में खुशियां आती हैं। रविवार के दिन काम करने वाले लगभग सभी लोगों की छुट्टी होती है। सप्ताह के इसी दिन वह अपने सभी काम करते हैं। ऐसे में वह अपने पूरे शरीर की खास सफाई का ध्यान भी आज ही के दिन देते हैं और अपने बालों व नाखून भी आज ही काटते हैं। रविवार को सूर्य देव का दिन माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि आज के दिन बाल और नाखून काटने से व्यक्ति की बुद्धि और धन का नाश होता है। सोमवार के दिन को भगवान शिव का दिन कहा जाता है। साथ ही इस दिन पर चंद्रदेव का आधिपत्य भी होता है। ऐसा कहा जाता है कि सोमवार के दिन बाल और नाखून को कटवाना परेशानियों को खुला निमंत्रण देने जैसा है। अपने दिमाग को स्थिर रखने के लिए इन दिन बाल और नाखून कटवाने से बचना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुधवार और शुक्रवार के दिन बाल और नाखून कटवाने से घर में बरकत आती है। तिजोरी में रखा हुआ धन स्थिर रहता है और कारोबार में भी तरक्की होती है। माँ लक्ष्मी की कृपा से धन की वर्षा शुरू हो जाती है। ऐसा माना जाता है कि मंगलवार, बृहस्पतिवार और शनिवार के दिन बाल सुरक्षा कवच के रूप में काम करते हैं, जिससे विशिष्ट किरणें मस्तिष्क को नुकसान नहीं पहुंचा पाती। अगर इन दिनों बाल कटवाए जाए तो किरणों का बुरा प्रभाव सीधे मस्तिष्क पर पड़ता है, इसलिए इन तीन दिनों में बाल कटवाने का कोई नियम नहीं है। तो दोस्तों, अपने हिसाब से और अपने समय के हिसाब से आप बाल कटवाइए ताकि आपके पास भी धन की वर्षा हो, धन की कभी कमी ना हो। तो दोस्तों, शायद इन बातों से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों, ऐसे ही रोचक जानकारी प्राप्त करने।